चेतना बलहारा आज के दिनों में फेमस हर्यानवी कवितरी और जानीमानी हस्ती वन गई हैं। चेतना की हर्यानवी पोटरी लोगों दवारा खूब पसंद की जा रही है। मात्र 19 साल की शेतना की कविताएं पूरे इंडिया में वाइरल हो रही हैं। चेतना यही नहीं दिस्ट्रिक लेवल तक बैड्मिंटन खेल चुकी हैं। बच्पन में स्टेज पे गाना गाना और हर एक्टिविटी में भाग लेना चेतना को अच्छा लगता था। दिल्ली की रहने वाली चेतना के नाना जी का घर हर्याना में हैं। जहां बे अकसर जाती रहती हैं और वहीं से इन्होंने हर्यान भी सीखी और यहीं से स्टार्ट हुआ उनके केरियर का सफ़र। चेतना का अपना यूट्यूब पे चैनल भी है जिस पे बे अपनी नई-नई कवितायन डालती रहती हैं। जिनमें से ज्यादा वाइरल होती हैं। चेतना वलहारा के लाइफस्टाइल की बारे में। इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। रियल नेम इस चेतना वलहारा निग नेम इस चेतना। चेतना का जर्म हुआ है 10 जुलाई 2001 को और ये डैली की रहने वाली हैं। चेतना हो गई है 20 एर्स की। पाई प्रेशन की पहायरा चेतना चेतना की एक बहन भी हैं। चलिए ये जानते हैं की एजिकीशन के बारे में। तो इनकी स्कूल की पढ़ाई हुई है कॉरमेट गल्स सीनिर सकैंडरी स्कूल डैली से। Hindu वाय रिजिजन शंशाइनी इर्स एंडियन वाय नेशिनलिटी, स्टेंडिंग 5 फिट टू इंस्टॉ 52 केजी वेट एंड हर साइस इस 32, 28, 32, ब्लैक हेर, ब्लैक आइस एंड शे इस वेजिस्टेरियन, लेट्स टॉक अबट सम फेवरिट अफ चेतना, और फेवरिट अक्टर इस रनवी कपूर, फेवरिट अक्टर इस अनुष्का शर्मा, फेवरिट सिंगर इस दिलजीत दोसांच, खाने में चेतना को राजमा और राइस अच्छे लगते हैं, इसके अलावा चेतना को डांस करना, सिंगिंग करना और बैडिमिंटन खेलना अच्छा लगता है, बात करते हैं सोशल मीडिया प्रेजन्स की, तो फेस्बूप पे 2,000, इंस्टाग्राम पे 36,000, और यूटूब पे 13,000 की हीउस फैन फॉलिंग है, आई जानते हैं कि चेतना कमाती कितना है, तो चेतना लेती हैं पर मंद का 60,000 डूपीज, और इनकी नेट भर्ट है लगवग 10,000 डूपीज, तो ये सब जानकारी बहरी क्यूट स्माइल वाली चेतना की, आप भी चेतना की कविताओं को सुनते हैं और उनको पसंद करते हैं, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, धन्यवाद दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्षन के जरीए जरूर बताएं, और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करने और पैल आइकन को दबा दें, ताकि आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले,